जीत अंदर और श्रीदेवी की अधूरी प्रेम कहानी जीत अंदर और श्रीदेवी की जोरी सबसे लाजवाब है सबसे सुपर हिट है मगर ये दोनों एक दूसरे से प्यार भी करते थे ऐसी अफ़ाएं फिल्म दुनिया की गली और कूचों में गूंचता रहता था उस वक्त इसमें सचा ही कितना है चलिए जानते है इस वीडियो में जीत अंदर और श्रीदेवी की पहली मुलाकात हुई थी मदराज में ये साल था 1980 का जब जीत अंदर गए थे मदराज स्रीदेवी की एक तमिल फिल्म जिसने 100 डेस कंप्लिट किया था और जीत अंदर उस फंक्शन में चीप गेस थे तो जीत अंदर स्रीदेवी की पहली मुलाकात उसी फंक्शन में हुई थी जीत अंदर ने अपने फिल्म के लिए स्रीदेवी को बहुत बधाई दी और तब जीत अंदर को ये भी नहीं मालूम था कि जिस लड़की को वो बधाई दे रही है आके चल कर यही लर्की जीत अंदर की जिन्दगी में बहुत एम किरदार प्ले करेगी जीत अंदर श्रीदेवी की यह जोड़ी काफी हिट रहेगी मगर फिर दीन गुजरा, महीना गुजरा और साल कुछ ऐसा गुजरा कि दीदारे यार यह फिलिम के बाद जीत अंदर पूरी तरह से पिट गए थे वो फिल्म भी बुरी तरह से पिट गई थी यानि दोनों की हालाद बहुत खस्ता था अपने सिनमा केडियर के लिए तो तभी हिम्मत वाला आई दोनों की जिन्दगी में हिम्मत वाला के डारेक्टर के रगवेंदर राउन ने जब स्री देवी को इस फिल्म के हिरोईन के लि देखी है ऐसा ही इंटर्वियों ने उन्होंने कहा था हिम्मत वाले की शूटिंग शुरू हो गई थी हिम्मत वाला की शूटिंग चलती रही और इसी शूटिंग के बीच जैसे जीत अंदर श्री देवी भी एक दूसरे के बहुत करीब आ गये थे कहा जाता है ये एक साइ करे बिना दोनों रह सकते हैं इसके बाद मवाली फिल्म की शूटिंग आउटडोर लोकेशन थी केनिया में तो हिंदुस्तान से बाहर जब फिर दोनों को एक साथ होने का मौका मिला तब जीतंदर ने श्री देवी को प्रोपोस किया और श्री देवी ने इस प्रोपोसल को माना भी और बहुत सारे लोगों को कहना है कि केनिया में जीतंदर श्री देवी एक होटेल के रूम शेयर करते थे शूटिंग के जो स्पोट बॉय थे दो चार लोग इसमें देखा था तो ये मामला जब खबरों में तूल पकड़ी तो ऐसा का जाता है कि जैसे गुचाल सा गया जीतंदर के परिवार में जीतंदर के फैमिली में जीतंदर श्री देवी के बारे में जब जीतंदर की पतनी शोभा कपूर को पता चला तो वो गुस्से में लाल पिली तो हो गई मगर जीतंदर को कुछ कहा नहीं यही मामला एक तक अपूर यानि जीतंदर की बेटी क भी था तब वो बरी भी हो गई थी स्कूल में पढ़ती थी और स्कूल में उसे बहुती इंसल्ट फिल होने लगा था जब जीतेन और शीदेवी के आफेर के कहानी मैगजन के गौसिपों में छपकर आता है और एकतकापूर के फ्रेंड्स एकतकापूर को कहती है कि तुम्हार का गुस्सा पारा बहुत चला रहता था तब जीतेंदर बंबए में नहीं रहते थी मदराज में ही पड़े रहते थे क्योंकि उनकी हर एक फिल्म की शूटिंग साथ में होती थी तो जीतेंदर महीने में दो-तिन बार ही वो घर आते थे यानी भंबए आते थे और बाकी दे मुझे स्रीदेवी के साथ ही रहते थे क्योंके पूरी जो फिल्मों का लिस्ट है जितंदर की सिर्फ और स्रीदेवी से भड़ी पड़ी रहती थी यानि हर रोज स्रीदेवी से मिलना होता था जितंदर का इसी बीच शोबा कापूर ने एक स्ट्राटीजी अपनाई उन्होंन दे थी कि स्रीदेवी के साथ उनके पतनी का दोस्ती हो जाए तो मामला बहुत आसान हो जाएगा मिलना जुलना चलता रहेगा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा स्रीदेवी को साथ बचे बुला गया था और स्रीदेवी उस दिन बंबई आई थी शूटिंग के लिए और अखुआ स्रीदेवी ने शायद सपने भी में नहीं सोचा था एक तकपूर शुबा कपूर जैसे स्रेवा के उपर पूरी तरह से बरस परी दोनों का चितना बी खटास था वो क्लदरा ढ़रा सब्सक्रोन ने शूब्लम ने लिए बहुत ही इंसर्ट किया स्रीदेवी को शो बात करने की कोशिश कर रही हो उदार एक तक अपुर भी अपनी इंसेंटिंग का बदला ले रही है वो भी कहती है कि तुम्हारे लिए मेरे फैमिली में कुछ हो रहा है उसका सर मेरी स्कूल डाइप में भी पर रहा है तो सवाब बिक है इस घटना के बाद डाइनिंग टेब जीतंदर को पता भी नहीं चला कि उसके फीट पीछे उसके घर में स्रीदेवी का इतना बड़ा इंसर्ट इतना बड़ा अपमान बोगए जितंदर ने जब शोबा कपूर से पूचा कि क्या हुआ तो शोबा कपूर फिर सब जीतंदर के उपर मरस परी और जीतंदर को एक हमें सब कुछ मालूम है कि स्रीदेवी के साथ कुमारा क्या चकतर है अभी अभी सुधर जाओ वरनम मैं तुम्हें डिवोर्ज दे दूंगी और मैं अपने बच्चों को लगर चली जाओंगी तुम स्रीदेवी के साथ शादी कर लो मुझे कोई परक नहीं पड़ता जीदेवी के साथ शिन्दर की मुलाकात होती ओर जैसे ही डायरेक्टर कड बोल देते थे जिसी दही सीदह अपने मम्मी के पास चली जाती थी और जीते अंदर के साथ बात करने की कोई भी कोशिश वो नहीं करती और जीते अंदर का कोशिश भी नाकाम रहा था और इसी भी जीते अंदर स्रीदेवी के जिन्देगी से बहुत दूर जा चुके थे और तभी सतंडे की जिन्देगी में मिठुन चात्र वर्ती का आलास कुरा मगर ये भी और एग बात है कि मिठुन चात्र वर्रती भी एक शाधी शुदा लड़के थे तो क्या था मिथुन चक्रवत्य और स्रीदेवी की प्रेम की कहानी इसका वीडियो में बहुत चल आऊंगा दो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए कि अधे भी लोग इस वीडियो को देख रहे थे अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया त इसी और नहीं वीडियो के साथ तक के लिए आपना ये खुश तंदुरू स्टाटा टिप के आरेंड बाइबार